दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। बिहार में विधानसभा चुनाव की मतगणना अब कुछ ही घंटे में शुरू हो जाएगी, इसलिए उसके पहले ये बताना कि किसकी सरकार बन रही है, किसकी नहीं बन रही है, किसको कितनी सीटें आ रही हैं, ये बिल्कुल गैर मुनासिब होगा। ये पत्रकारिता के हिसाब से भी कोई मतलब इसका नहीं है। लेकिन इस वक्त बिहार में जो हो रहा है कि जो लोग सत्ता के दावेदार थे या जो सत्ता में थे, अब उनके बीच एक कंसेंसस सी इमर्ज कर गई है कि ऐसा लगता है कि विपक्षी महागठबंधन वह सरकार में आ रहा है। ये मैं केवल नहीं कह रहा हूं, यहां तक कि जो सत्ताधारी जो दल है, सत्ताधारी जो अलायंस है, उसके लोग भी दबी जुबान से ही नहीं, अब खुली जुबान से भी ये लगभग मंजूर करने लगे हैं कि उनके हाथ से बाजी जा चुकी है और विपक्षी महागठबंधन आ रहा है। अब ये इसके बारे में एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूंगा, लेकिन ये इंप्रेशन है, इसके दो रिफ्लेक्शन है, इसकी दो अभिव्यक्तियां हैं। पहली बात कि जो लोग सत्ता में हैं और जो उनके कट्टर समर्थक हैं, जो उनके थ्योरेटिशियन हैं, जो उनके बौद्धिक आइडियोलॉग हैं, वे सब लोग ये कह रहे हैं कि सरकार अगर बनती है या बन रही है तो कुछ लोग, कुछ समुदाय के लोग, कुछ जाति के लोग बिहार में उपद्रव करने वाले हैं। यानी वो पहले ही ये बता रहे हैं कि सरकार किसी ऐसे व्यक्ति की बन रही है, किसी ऐसे दल की बन रही है जिसमें उसके कुछ समर्थक समुदाय के लोग उपद्रव करेंगे। एक तो ये, और दूसरी बात, बहुत सारे प्रवक्ता, अभी मैं सुन रहा था एक बहुत बड़ी पार्टी जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, जो सरकार चला रही है देश में, उसके एक बड़े प्रवक्ता एक बड़े तेज चैनल पर कह रहे थे कि 10 लाख की नौकरी कहां से देंगे, 10 लाख की नौकरी कहां से देंगे। इसका मतलब यह है कि वो भी एहसास है उनको, अनुभव है कि वाकई जो सत्ता अभी है बिहार में वो सत्ता अब बरकरार नहीं रहेगी। ये उनके अनुमान से मैं कह रहा हूं कि जो अपेक्षाएं वो कर रहे हैं उसका मतलब यही है। तो हम इन दोनों मुद्दों पर हम बहुत संक्षेप में अपनी बात कहेंगे। इन दो बातों पर हमारा ये कहना है कि ये जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं, पहली बात तो ये है भाई कि सरकार तो बन जाने दीजिए। जो अपोजिशन के लोग, या अपोजिशन का मतलब अभी सत्तारूढ़ दल जो हैं, जो अपोजिशन होने वाले हैं, उनके मुताबिक जो स्वयं वो ये बात कह रहे हैं उससे निकलता है। तो जो लोग आज सत्ता में हैं और जो समझ रहे हैं कि वो अपोजिशन में आने वाले हैं, उनको या उनके समर्थकों को या उनके बौद्धिक जो विचारक हैं, जो उनके पढ़े लिखे लोग, जो सिविल सोसाइटी अगर बिहार की कोई है तो उसके जो लोग हैं, बहुत सारे जर्नलिस्ट कमेंटेटर जो हैं, बहुत सारा मीडिया का वहां का जो हल्का है, इसमें जो बात ये आ रही है बार बार कि भाई सरकार जो अब अगर बनती है महागठबंधन की तो एक समुदाय विशेष के लोग पूरे प्रदेश में उपद्रव मचाएंगे। अब ये बात जो है, मुझे लगता है कि सरकार बनने से पहले सरकार के किसी अंदेशा जाहिर करना कि वो अगर सरकार बन जाएगी तो अमुक समुदाय ऐसा करेगा वैसा करेगा, मैं समझता हूं कि ये हास्यास्पद है। दुनिया की किसी डेमोक्रेसी में नहीं होता है कि कोई सरकार आई नहीं, अभी शपथ ग्रहण नहीं किया, तब तक उसके पहले ही आप उस पर ग्रहण लगाना शुरू करते हैं कि यह सरकार तो ऐसा करेगी वैसा करेगी। पहले आपने जंगल राज बताया कि जंगल राज की पृष्ठभूमि है, अब आप बता रहे हैं कि किसी समुदाय का तंत्र होगा। मैं समझता हूं कि ये जो है ये बिल्कुल गैर मुनासिब है किसी भी एक अच्छी सियासत में, किसी भी अच्छी राजनीति में। इसमें एक पहलू तो यह है कि जिस समुदाय और जिस बिरादरी की बात वो कर रहे हैं उनको यह समझने की जरूरत है कि बिहार में, और ये दिल्ली के बुद्धिजीवियों में और पत्रकारों में भी ये इंप्रेशन है कि जैसे सारे के सारे लोग लैंडलॉर्ड हैं, फ्यूडल हैं, जैसा कि बिहार में फ्यूडल जो एलिमेंट्स रहे हैं उनके बारे में कहा जाता था एक जमाने में। लेकिन बाय the way उस बिरादरी का एक बड़ा हिस्सा खेत मजदूर है, छोटा किसान है, लघु किसान है, सीमांत किसान है, गरीब किसान है, और कुछ जिले ऐसे हैं जहां थोड़े बहुत धनी किसान भी हैं, थोड़े बहुत लैंडेड उनके पास प्रॉपर्टी भी आई है हाल के वर्षों में, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन उनको बिल्कुल वहां के क्रूएल फ्यूडल लैंडलॉर्डिज्म से उसकी तुलना करना, खासकर बड़े सोशल साइंटिस्ट को, जो मैंने देखा कुछ लोगों को जो दिल्ली में जिनकी एक इमेज है कि सोशल साइंटिस्ट हैं, उनका ये कहना मैं समझता हूं कि आंकड़ों के विरुद्ध है, समाजशास्त्र के विरुद्ध है। और दूसरी बात जो मैं कहना चाहूंगा कि जो ये बात कही जा रही है कि 10 लाख नौकरियां कैसे देंगे, भाई सरकार आए बगैर आप ये कैसे कह सकते हैं? कैबिनेट में अगर कोई नोट आता है, कैबिनेट आंकड़ा पेश करेगी तो आप कहेंगे अभी सरकार आई नहीं और सरकार क्या करेगी और क्या नहीं करेगी, क्या उसने दावा किया, कैसे वो। अरे भाई 100 दिन आप मांगते हो कभी कभी सरकार में आने पर अपने, आप 1 साल मांगते हो, 6 महीना मांगते हो, यहां अभी शपथ ग्रहण नहीं हुआ कि आप बिल्कुल समय ही नहीं देना चाहते, उसके पहले ही उस पर हमला शुरू कर देते हैं। मैं समझता हूं कि ये अजीब तरह का एक माहौल है और इस तरह का माहौल हमारे देश के किसी सूबे में पहली बार देखा जा रहा है कि कोई सरकार अभी आई नहीं है, अभी मतगणना शुरू नहीं हुई है, लेकिन बनने वाली सरकार पर इतने सारे सवाल उठाए जा रहे हैं। और दो जो ये मुद्दे हैं, मैं समझता हूं कि इनके लिए कोई ठोस आधार नहीं है। कम से कम समाजशास्त्रियों को, पॉलिटिकल कमेंटेटर को इन चीजों से बाज आना चाहिए। ये बताता है कि कहीं ना कहीं समाज में एक वितृष्णा, एक विद्वेष, एक ईर्ष्या, इस तरह की भावना है जिसकी वजह से ये सब चीजें आ रही हैं। तो मुझे आज बस इतना ही करना था। आइए कल कुछ ही घंटे बाद मतगणना का हम जायजा लें। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।